हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? Welcome back to online Shikshan. दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं टाइप्स ऑफ मेमोरी के अंदर सेकंड टाइप्स का जो होता है सेकेंडरी मेमोरी को। इससे पहले की वीडियो में हम जान चुके हैं कि मेमोरी क्या होता है और मेमोरी के कितने टाइप्स होते हैं, और उसमें हमने डिस्कस किया था प्राइमरी मेमोरी के बारे में पूरी डिटेल और पिक्चर्स के साथ, और इसके जितने पार्ट्स होते हैं रैम, रोम, ईपी रोम एटसेट्रा जो भी होता है सबके बारे में हम बहुत क्लियर वे में जान चुके हैं। आज बारी आती है सेकेंडरी मेमोरी की, और Cache Memory को भी हम इसी वीडियो में कवर करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो चलिए बिना देरी किए करते हैं बहुत अच्छे से इसकी शुरुआत। तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको यही समझाने वाले हैं कि सेकेंडरी मेमोरी क्या होता है। ठीक है, वैसी मेमोरी जिसको हम कंप्यूटर में एक्सटर्नली यानी बाहर से एक्स्ट्रा मेमोरी के रूप में इनपुट आउटपुट सिस्टम के मदद से डाटा स्टोर या एक्सेस करने के लिए उपयोग करते हैं, अर्थात ये कंप्यूटर के अंदर नहीं होती है। जैसे कि प्राइमरी मेमोरी कंप्यूटर के अंदर ही फिट होती थी, लेकिन सेकेंडरी मेमोरी के साथ ऐसा नहीं है। ये एक बाहरी डिवाइस होती है जिसको हम प्रयोग करते हैं स्टोर करने के लिए डाटा को। ठीक है, अब चलो आगे आगे और आपको क्लियर होता जाएगा। इसे कंप्यूटर का सेक-, की सेकेंडरी मेमोरी कहा जाता है और इसका दूसरा नाम होता है नॉन वोलेटाइल मेमोरी या परमानेंट मेमोरी भी इसको कह सकते हैं, क्योंकि इसमें स्टोर किया गया डाटा हमेशा के लिए स्टोर हो जाता है जब तक कि कोई उस डाटा या फाइल को खुद से डिलीट नहीं करता। ठीक है, इसको हम दूसरे नाम से किस नाम से जानते हैं? नॉन वोलेटाइल मेमोरी, या इसको हम परमानेंट मेमोरी के नाम से भी जानते हैं। और इसमें डाटा तब तक स्टोर रहता है जब तक कि हम फाइल को स्वयं उसे डिलीट ना कर दे। ठीक है दोस्तों, ये बात हमें जाननी इसके लिए ज़रूरी थी। अब आगे चलते हैं। और अगर सेकेंडरी मेमोरी में स्टोर किए गए डेटा को आप इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप डायरेक्टली डाटा एक्सेस नहीं कर सकते। उसके लिए पहले आपको अपने डाटा को सेकेंडरी मेमोरी से प्राइमरी मेमोरी में ट्रांसफ़र करना पड़ेगा, तब आपको उसको यूज़ कर सकते हैं, उसमें चेंजेस कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब आपके सामने एक इमेज है जो सेकेंडरी मेमोरी के अंदर आती है। ये तो आपने ज़रूर देखी होगी। इसको हम पेन ड्राइव के नाम से भी जानते हैं और काफ़ी सारे इसके नाम होते हैं जैसे डोंगल, पेन ड्राइव एटसेट्रा। ठीक है, और डीवीडी, सीडी, ये सभी कैसे मेमोरी होती है? सेकेंडरी मेमोरी होती है। इनके बारे में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे, अभी आप देख लीजिए किस तरह से होती है, एक इमेज आपके माइंड में सेट हो जाएगी। आगे बढ़ने से पहले हम जाने कि सेकेंडरी मेमोरी की क्या विशेषताएं होती है। जैसे हमने प्राइमरी मेमोरी के बारे में पढ़ा था कि उसकी क्या विशेषताएं थी, क्या थी बताओ जल्दी, क्या थी? बहुत अच्छे से मैंने एक्सप्लेन किया था आपको। ठीक है, कमेंट बॉक्स में मुझे मिलनी चाहिए। चलिए सेकेंडरी मेमोरी की जानते हैं अभी। यह प्राइमरी मेमोरी की अपेक्षा काफ़ी सस्ता होता है।
कैसा होता है? प्राइमरी मेमोरी की अपेक्षा ये सस्ता होता है। इसे बैकअप मेमोरी भी कहा जाता है क्योंकि सेकेंडरी मेमोरी को डाटा को कॉपी या फिर बैकअप बनाने के लिए भी उपयोग किया जाता है। इसे कंप्यूटर के अचानक ऑन ऑफ होने से किसी भी तरह का डाटा लॉस नहीं होता। इसको फ़र्क नहीं पड़ता है कि अगर बीच में आपका कंप्यूटर ऑफ हो जाता है तो ऐसा नहीं होता कि आपकी फाइल्स या फिर डाटा डिलीट हो जाएगा, वो उसमें एज इट इज़ स्टोर रहता है। तभी तो हम इसको परमानेंट मेमोरी या फिर नॉन वोलेटाइल मेमोरी के नाम से जानते हैं। ठीक है दोस्तों, इसे नॉन वोलेटाइल मेमोरी या परमानेंट मेमोरी के नाम से भी जाना जाता है। जैसे हमने भी बात की, इसकी डीटीआर यानी data transfer rate primary memory की तुलना में काफ़ी काम आती है। सो फ्रेंड्स, एक बार फिर से ओवरव्यू ले लेते हैं कि सेकेंडरी मेमोरी के बारे में हमने क्या जाना। सेकेंडरी मेमोरी को अलग से जोड़ा जाता है और यह स्टोरेज के काम आती है, तो इसे सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस भी कहते हैं। प्राइमरी मेमोरी की अपेक्षा इसकी गति कम होती है, लेकिन इसकी स्टोरेज क्षमता प्राइमरी मेमोरी के अकॉर्डिंग ज़्यादा होती है और ज़रूरत पड़ने पर इसे अपग्रेड यानी घटाया और बढ़ाया भी जा सकता है। आइए जानते हैं सेकेंडरी मेमोरी कितने प्रकार की होती है। सो फ्रेंड्स, सेकेंडरी मेमोरी को चार टाइप्स में डिवाइड किया गया है: मैग्नेटिक टेप, मैग्नेटिक डिस्क और ऑप्टिकल डिस्क और यूएसबी फ्लैश ड्राइव। इन चार भागों में इसको डिवाइड किया गया है। मैग्नेटिक यानी चुंबकीय टेप, चुंबकीय डिस्क, ऑप्टिकल डिस्क और यूएसबी फ्लैश ड्राइव। एक एक कर इनको बहुत क्लियर करके हम जानेंगे। सबसे पहले बात करेंगे मैग्नेटिक टेप के बारे में यानी चुंबकीय टेप के बारे में। यह दिखने में किसी पुराने ज़माने के टेप रिकॉर्डर की कैसेट की तरह होती है। इसमें प्लास्टिक के रिबन पर चुंबकीय पदार्थ की परत चढ़ी होती है जो, जो बहुत चमकीली सी होती है, जिस पर डाटा स्टोर करने के लिए हेड का प्रयोग किया जाता था। बिल्कुल टेप रिकॉर्डर की तरह इसका डाटा की कितनी बार लिखा और मिटाया जा सकता था। इसका डाटा जो है वो कितनी भी बार हम उसमें लिख सकते थे, उसको मिटो सकते थे, फिर दोबारा से लिख सकते थे और ये काफ़ी सस्ते होते थे। अब आपको समझ आया मैग्नेटिक टेप क्या थी, ठीक है। ये एक चुंबकीय पदार्थ प्लास्टिक के बने एक कैसेट पर चुंबकीय परत चढ़ी होती थी, जिस पर क्या कर सकते थे, हेड की मदद से डाटा को स्टोर कर सकते थे या उसमें लिख सकते थे और फिर उसको इरेज करके दोबारा से हम फिर से उस पर लिख सकते थे और ये काफ़ी सस्ते होते थे। तो ये बात की हमने मैग्नेटिक टेप की। अब हम बात करेंगे मैग्नेटिक डिस्क के बारे में यानी चुंबकीय डिस्क। तो दोस्तों, मैग्नेटिक डिस्क को भी दो प्रकार में डिवाइड किया गया है, पहला फ्लोपी डिस्क और दूसरा हार्ड डिस्क ड्राइव में। फ्लोपी डिस्क क्या होता है? फ्लोपी डिस्क के बहुत पतले प्लास्टिक की गोल डिस्क होती है जो एक प्लास्टिक के कवर में बंद रहती थी। इस डिस्क पर चुंबकीय पदार्थ की परत चढ़ी होती थी।
अब हम बात करेंगे ऑप्टिकल डिस्क के बारे में। दोस्तों आपके एग्जाम में इनमें से कोई भी डिस्क या डिवाइस के बारे में पूछ लिया जाता है कि बताओ ऑप्टिकल डिस्क क्या होती है, किस क्या यूज़ होता है इसका। तो ऑप्टिकल डिस्क में पॉलीकार्बोनेट की गोल डिस्क होती थी जिस पर एक रासायनिक पदार्थ का लेप रह-, रहता था। ऑप्टिकल डिस्क डेटा डिजिटली रूप में सुरक्षित रहता था और डेटा को ऑप्टिकल डिस्क पर रीड और राइट करने के लिए कम क्षमता वाले लेज़र प्रकाश का प्रयोग किया जाता था। ऑप्टिकल डिस्क तीन प्रकार की होती है, जैसे सबसे पहला है सीडी। आपने बहुत बार इनका प्रयोग किया हुआ है। जब आपके पास मोबाइल फ़ोन नहीं होते थे तो हम सीडी और डीवीडी प्लेयर का ही यूज़ करते थे अपने एंटरटेनमेंट या मनोरंजन के लिए। डीवीडी और ब्लू-रे, इन तीन टाइप्स में ऑप्टिकल डिस्क को डिवाइड किया गया है, सीडी, डीवीडी और ब्लू-रे। सीडी क्या है? सीडी का पूरा नाम होता है कॉम्पैक्ट डिस्क, ठीक है। इसकी क्षमता हार्ड डिस्क से कम और फ्लॉपी डिस्क से थोड़ी ज़्यादा होती है। इसमें कुछ 700 एमबी डाटा को स्टोर किया जाता है, किया जा सकता है। इसमें डाटा लगभग 30 वर्षों तक सुरक्षित रह सकता है, लेकिन इसकी सतह पर स्क्रैच आने पर डाटा को रीड और राइट करने में परेशानी होती थी, तो इसको बहुत बचा के रखना होता था। अब हम बात करेंगे डीवीडी के बारे में। तो दोस्तों सीडी की अपेक्षा डीवीडी यानी डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क की स्टोरेज क्षमता बहुत अधिक होती है, लेकिन देखने में यह दोनों एक जैसी ही लगती है। डीवीडी की स्टोरेज क्षमता करीब 4.7 जीबी से लेकर 17 जीबी तक हो सकती है। जीबी मतलब कमेंट बॉक्स में बताओ जीबी की फुल फॉर्म फटाक से, कल ही बताई मैंने आपको। लेकिन स्क्रैच वाली समस्या यहाँ भी उत्पन्न होती थी। अब हम बात करेंगे ब्लू रे, ये किस तरह से इन दोनों से अलग थी। ब्लू रे देखने में सीडी और डीवीडी की तरह ही होती है, लेकिन इसको रीड और राइट करने के लिए लेज़र प्रकाश का प्रयोग किया जाता है। वह नीले रंग जैसी बैंगनी किरण, किरण होती है, इसलिए इसे ब्लू रे कहा जाता है। इस प्रकाश की वजह से ब्लू डिस्क पर पचास डी, पचास जीबी तक का डेटा स्टोर किया जा सकता था। तो कहने का अर्थ ये है कि इन सब का काम वही है, लेकिन डाटा स्टोरेज की क्षमता बढ़ती चली गई, थोड़ा-थोड़ा इनका रूप चेंज होता चला गया, यही इन सब के बीच में डिफरेंस है। अब हम बात करेंगे यूएसबी फ्लैश ड्राइव के बारे में। यह वर्तमान की सबसे पॉपुलर और पोर्टेबल सेकेंडरी मेमोरी डिवाइस है, जो यूएसबी पोर्ट के माध्यम से कंप्यूटर से जोड़ी जाती है, जिसे हम पेन ड्राइव के नाम से भी जानते हैं। इसका प्रयोग वीडियो ऑडियो के अलावा अन्य डाटा को सेव करने के लिए भी किया जा सकता है। तो इसको आपको याद रखना है। हालांकि ये तो आपके दिमाग में बिल्कुल सेट हो चुकी होगी कि क्योंकि इसका प्रयोग हम अपने डेली लाइफ में अभी तक करते रहते हैं। सीडी डीवीडी का तो मानो अब प्रचलन नहीं रहा है, लेकिन पेन ड्राइव तो हम सभी यूज़ करते हैं। तो इसको हम किस नाम से जान, जानते हैं कंप्यूटर की भाषा में? यूएसबी।
फ्लैश ड्राइव के नाम से। ठीक है दोस्तों, अब चलिए जानते हैं last but not the least cache memory के बारे में। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत मोस्ट रिपोर्ट रिपीटेटिव क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है Cache Memory क्या होता है। तो दोस्तों Cache Memory बहुत ही फास्ट वर्किंग मेमोरी है, सबसे फास्ट वर्किंग मेमोरी होती है Cache Memory कंप्यूटर की, जो कि रैम और सीपीयू यानी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के बीच में एक बफर की तरह काम करती है। बफर की तरह ये जल्दी जल्दी डेटा को, इंस्ट्रक्शन को सीपीयू तक पहुंचाती है ताकि सीपीयू उस इंस्ट्रक्शन को जल्दी से एक्सेस करके यूज़र को आउटपुट दे सके। Cache Memory का मेन काम होता है सीपीयू द्वारा प्रोसेसिंग में लाए जाने वाले समय को कम से कम करना और मेमोरी प्रोसेसर के बीच इस गति अवरोध को दूर करने के लिए, यानी जितनी भी उसमें टाइम लगता है उसको कम करने के लिए प्रयोग किया जाता है Cache Memory का। ठीक है दोस्तों, आपको समझ आया क्या होता है Cache Memory? यह फास्टेस्ट वर्किंग मेमोरी है कंप्यूटर की, सबसे जल्दी इसका काम होता है और ये क्या करता है, सीपीयू और प्रोसेसिंग के बीच में बहुत कम समय में उसका आउटपुट देने में उसकी हेल्प करता है। तो ये सभी कार्य होते हैं Cache Memory के। दोस्तों आज के लिए आपके क्वेश्चन ये है कि Cache Memory बताना है आपको क्या होता है और रैम रोम की फुल फॉर्म सहित इन दोनों के बीच में आपको दो दो डिफरेंस बताने हैं। ठीक है, क्लियर हुआ आपको? आज हमने क्या क्या पढ़ा जल्दी जल्दी मुझे बताइए। हमने पढ़े हैं टाइप्स ऑफ मेमोरी, जिसमें हमारी दो मेमोरी बाकी थी बतानी, जो सेकेंडरी मेमोरी और Cache Memory, इनके बारे में हमने आज डिस्कस किया। ये हम पहले पढ़ चुके हैं, तो अर्थात मतलब ये है कि हमने टाइप्स ऑफ मेमोरी पूरा कंप्लीट चैप्टर कंप्लीट कर लिया है। ठीक है दोस्तों, और आशा करती हूँ आपको बहुत अच्छे से सब समझ आया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर करिए, जिससे मोटिवेशन मिलेगा और आपके लिए मैं बहुत अच्छे से और मेहनत करूँगी।
आशा करती हूँ आपको बहुत अच्छे से सब कुछ समझ आया होगा। दोस्तों अगर कोई भी पॉइंट आपको नहीं समझ आया है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख भेजिए और अगर आपके कोई भी सुझाव है तो हमारे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। और हमारे टेलीग्राम का ग्रुप नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप उसको ज्वाइन कर लेना। और फिर अगर आपकी कोई क्वेरी रहती है मैं आपको अगली वीडियो में उसे ज़रूर एक्सप्लेन करूंगी। थैंक यू, अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए।